भारती जन्ता पार्टी असोग नगर के जिलाभ्यक्स सी अलोग पिवाडी जी पोर मंत्री और विदायक सी विजेंद्र यादो जी विदायक सी जगनात रगवंसी जी पोर विदायक सी जजबाद सिंग जज्जी जी प्रताब भान सिंग जी सचिन चौदरी जी नीरज मनोरिया जी और इतनी भारी संख्या में असोक नगर की आज की इस जन सभा में पस्तित बैनोर भाईयों राज राजेश्च्वरी की इस पावन धरा को जिस पावन धरा को मात्रि सक्ति की अप्रतिम प्रतीत राज माता विजया राजेश्च्वरी सिंधिया का सानिध्य पराप्त होता रहा हो जिस गोना संसदिय छेत्र को भारत की राजनीति के उभरतेवे एक सितारे सिमंत माधोरा सिंधिया जी ने यससी नेत्रत दिया हो इस पावन धरा को कोटी कोटी नमन करते हुए आप सभी असोग नगर वास्यों का मैं हिर्दे से स्वागत करता हूँ अविनन्दन करता हूँ बैन और भाईयों जब मैं असोग नगर के इस मंच से बोल ला हूँ तो मुझे ठिक सामने असोग नगर का राम लिला मैदान भी राम लिला का मंच भी दिखाई दे रहा है राम लिला का ये मंच हम सब को पर वो राम के लिलाओं के साथ तो जोड़ता ही है लेकिन साथ साथ हम सब को जोड़ता है संत तुलसी दाज़ी के साथ भी जिन्होंने मद्यकाल में मुगलों के सासन काल में इस दर्टी पर देश की आज़ादी के ले राम लिलाओं की परंप्रा को आगे बढ़ाया था याद करिए जब तुलसी दाज़ी की बाद आती है तो कहते हैं तुलसी दाज़ी को कुछ लोगों ने उस समय कहा था कि चलो आप भी अकबर से मिलो और आपको भी अपने नौरत्तों में सामिल करेंगे तो तुलसी दाज़ी ने कहा कि भाई देखो अकबर कौन है मैं नहीं जानता है तो लोगों ने कहा कि बादसा है वारत का उन्हों ने कहा भी देखो मेरा तो बादसा किसको कहते हैं ये भी नहीं जानता है उन्हों ने कहा राजा उन्हों ने कहा देखो मेरा तो एक ही राजा है और वह है राम और बेन और भाईयों उस मद्यकाल में मुगलों के साशनकाल में तुल्सी दास जी ने नारा दिया था बोलो राजा राम चंद्र की और बेन और भाईयों आज मोदी जी के मार्ग दर्सन और उनके नेत्रुत्तों में अयोध्या में राम लला फिर से प्रतिष्टित हो जाएं पांसो वर्सों का इंतजार समाप्तुवा और कल फिर प्रधान मंत्री मोधी जी अयोध्या धाम में पधार रहे हैं वहाँ पर भग्मार राम का दर्शन करने के लिए बैन और भाईयों अयोध्या राम जनभू में आंदोलन का इत्यास गोना का हर बेक्ति भी गौरवानित होगा इस आंदोलन को भारती जन्ता पार्टी और अन्या संगठन सभी मिलकर के सयोग करें एक स्वर्था उस समय जो मुखर रूप से कह रही थे कि इसको नित्रत तो हमें लेना चाहिए क्योंकि हमारी आनमान सान का प्रतीक है यह स्वर्था राजमाता विजया राजे सिंधिया जी का मुझे याद है राम जनम भूमी के किसी भी आंदोलन में उन्होंने अपने बेक्तिकत कारिकरमों को छोड़ करके बेक्तिकत साधना को छोड़ करके बेक्तिकत अन्हे कारिकों को एक और करके वे अयोद्या में राम मंदिर का स्थापना होनी चाहिए राम मंदिर बनना चाहिए इस आंदोलन के साथ राज माता पहले दिन से लेकर कि अंतिम दिनों तक इस कारिक्रम के साथ जुड़ी रही और आज हम सब प्रसंता हमें इस बात किये जब आयुद्या में राम मंदिर का निर्मान हुआ प्रबुराम पांसो वर्सों के बाद बिराज मान हुए और प्रबुने वाँ होली भी खेली और पांसो वर्सों के बाद अपना जन्मुच्सों भी मनाया तो सचमुच सचमुच राज माता आज हमारे बीच में नहीं लेकि राज माता की आत्मा को त्यासीम सांटी प्राप्त हुई होगी कि जो हमारा सपना था वो सपना आज हमारी वर्तमान पिड़ी साकार कर रही है उनका त्यांत सानिध्य प्राप्त होता था कितना वाजसल्य था उनके मन में देश के लिए समाज के लिए जनता जनारदन के लिए सचमुछ राजमाता थी और गोना वासी तो इस बात के लिए सौबा के साली है कि पंद्रह वर्सों तक राजमाता हुए आपका नेत्रुत्व किये देश की संसद में और सत्रह वर्सों तक भारती राजनीती में सुचिता कि प्रतीक के रूप में जिनाने विकास को प्रात्मिक्ता दे कर कि उस काल घंड में जब सादन नहीं थे तब भारत के रेल मंत्री के रूप में और जिस भी प्रकार का दाईट तो मिला उसमें कारेका एक स्टेंडर्ड दिया देश को और उसके माध्यम से भारत की प्रकति का मार्ग कैसे आगे बढ़ना है ऐसे सिमन्त माधोराज सिंधिया जी का वैसानत देश छेत्र को मिलता रहा बेन और भाईयो आज आप सौभाग्य साली है कि यहाँ पर सिमन्त जो तरा दित्ति सिंधिया जी के लिए वहाँ आपका नित्रत्वा देने के लिए एक बार फिर से आपके बीच में हाँ पर पस्तित है उनके पास विकास का एक विजन है और उन्होंने भारत सरकार के नागर बिमानन मंत्री के रूप में जो प्रगति की अबुत पूर्व है आप याद करिए आजादी के पहले से लेकर के 2014 तक देश के अंदर केवल 74 एरपोर्ट थे और उन्होंने पिछले पाँच वर्स के अंदर डेड़ सो से ओपर ये संख्या पहुचा दिये डेड़ सो से दिक एरपोर्ट और प्रधान मंत्री जे के सपने को साकार कर दिया हमारा विकास का सार्थी तो ऐसे ही होना चाहिए होना चाहिए न और इसी यही कारण है पुरे देश के अंदर आज जो आवाज आ रही है वो यही आवाज है एक स्वर है दो चड़नों का चुनाव संपन हुआ है बहिन और भाईयों में अब तक लगभग नो राज्यों में भारती जनता पार्टी के प्रत्यासियों के समर्थन में जन सवहाओं को करने के बाद आज मुझे मद्य प्रदेश भी आना पड़ा गोना मैं तो मैं इसलिए भी आया हूँ भारती जनता पार्टी के प्रत्यासि के साथ सिंधिया परिवार के साथ और उत्तर प्रदेश के विकास के लिए के गए कारियों को सिंधिया परिवार के दौरा जो तरादित्य सिंधिया जी के दौरा राजमाता जी का जो सानित्य था इन सब को आगे बढ़ाने के साथ-साथ उसके परती आपका आउहान करने के लिए मैं आया हूँ कि कैसे विकास के कार्यों को इस परिवार ने राम जनम भूमी के मुवमेंट को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दिया था और वही आपका आवान करने के लिए आया हूँ लेकिन मैं कह सकता पंफरे देश के अंदर जो आवाज है दो ही स्वर गूंज रहे हैं एक है चारों और एक ही स्वर है कि फिर एक बार फिर एक बार मोधी सरकार का एक ही स्वर गूंज रहा है और लोगों से पूछा जाता है कि क्यों मोदी सरकार क्यों चाहिए तो लोग कहते हैं साफ बिकास पे होगा सब कुछ होगा लेकिन उनके मन में एक ही बात है उत्तर, दक्षिन, पूरा पस्टिम लोग एक ही बात कहते हैं और कह रहे हैं जो राम को लाएंगे हम उनको लाएंगे यह है कृतिक यता का भाव जो राम को लाएंगे हम उनको लाएंगे और यह संकल्ब जो देश के अंदर दिख रहा है अभूत पूरु है बेन और भायों आज भारत एक नया भारत है जिस भारत का सम्मान भी है दुनिया में भारत की सीमाएं सुरक्सित भी हुई है आतंगबाद और नकसलबाद नियंतित हुआ है अब तो मैं इस बात को देखता हूँ 2014 के पहले आतंग की भी स्पोर्ट हुआ करते थे नकसली इंसा चरम पर थी आज नकसलबाद और आतंगबाद को तो नियंतित किया ही है अगर कहीं पर पटाका भी जोर से फढ़ जाए ना तो पाकिस्तान सबसे पहले सफाई देता है जाब मेरा हाथ नहीं है